Hello friends, welcome to all about taxes. Myself CA manoj gupta और आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप अपनी TDS return form 26Q, form 24Q, form 27Q file कर चुके हैं तो ऐसे में आप TDS return का स्टेटस कैसे चेक करेंगे कि वह रिटर्न प्रोसेस हो चुकी है या नहीं, और अगर रिटर्न प्रोसेस हुई है तो क्या वह विदाउट डिफॉल्ट्स प्रोसेस हुई है या फिर विद डिफॉल्ट्स प्रोसेस हुई है। अगर TDS return without defaults process हुई है दैट मींस TDS रिटर्न्स में कोई भी गलती नहीं की गई है। लेकिन अगर TDS return with defaults process हुई है तो दैट मींस TDS रिटर्न्स के अंदर कोई ना कोई गलती की गई है। हो सकता है आपने किसी डिडक्टी का पैन नंबर गलत मेंशन कर दिया हो या फिर इस व्यक्ति का TDS डिडक्ट किया गया हो उसकी जगह किसी दूसरे व्यक्ति का पैन नंबर सबमिट कर दिया हो। इसके अलावा बहुत सारे डिफॉल्ट्स हो सकते हैं जिसको हम अपनी आने वाली वीडियोस में डिस्कस करते रहेंगे। आज हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे कि TDS रिटर्न फाइल करने के बाद उसका स्टेटस कैसे चेक किया जाता है। How to check TDS return status. शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, अगर आप GST और इनकम टैक्स से रिलेटेड अपडेट्स पाना चाहते हैं। TDS रिटर्न का स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा www.tdscpc.gov.in website पर। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो आपको अपनी आईडी और पासवर्ड के साथ यहाँ पर लॉगिन करना होगा, लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हैं तो ऐसे में आपको यहाँ पर रजिस्टर होना पड़ेगा। tdscpc.gov.in पर कैसे रजिस्टर किया जाता है इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं। आपने अभी तक अपने आप को tdscpc.gov.in पर रजिस्टर नहीं किया है तो उस वीडियो के माध्यम से आप अपने आप को tdscpc.gov.in पर रजिस्टर कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको स्टेटमेंट्स स्लैश पेमेंट्स टैब पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो सबसे पहला लिंक दिया गया है स्टेटमेंट स्टेटस का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिए जाते हैं। स्टेटस ऑफ स्टेटमेंट फाइल्ड, यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, statement, token number, statement status during last 3 months. अगर आप स्टेटमेंट वाइज TDS रिटर्न का स्टेटस चेक करना चाहते हैं, यहाँ पर आपको फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है, फाइनेंशियल ईयर 2018-19, क्वार्टर जिस क्वार्टर के लिए आप चेक करना चाहते हैं क्वार्टर 3, और यहाँ पर कौन से फॉर्म के लिए आप चेक करना चाहते हैं तो फॉर्म 26Q के लिए यहाँ पर हम व्यू स्टेटमेंट स्टेटस देखते हैं तो यहाँ पर आता है प्रोसेस्ड विदाउट डिफॉल्ट्स।
तो फाइनेंशियल ईयर 2018-19 के क्वार्टर थ्री की FORM 26Q रिटर्न है वह विदाउट डिफॉल्ट यहाँ पर प्रोसेस हो चुकी है। इसी तरह यहाँ पर हम अगर FORM 24Q चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर FORM 24Q सिलेक्ट करना होगा और व्यू स्टेटमेंट स्टेटस में हम देख रहे हैं कि FORM 24Q भी विदाउट डिफॉल्ट्स यहाँ पर प्रोसेस हो चुका है। आप टोकन नंबर के साथ स्टेटमेंट स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो ऐसे में आपको टोकन नंबर सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पर टोकन नंबर एंटर करना होगा। इसके बाद स्टेटमेंट स्टेटस में आप देखना चाहते हैं कि पर्टिकुलर क्वार्टर में जो रिटर्न फाइल की गई है क्या वह प्रोसेस हो चुकी है या नहीं, तो ऐसे में आपको फाइनेंशियल ईयर ऑफ फाइलिंग यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद क्वार्टर ऑफ फाइलिंग यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि जिस क्वार्टर में आपने रिटर्न फाइल की है वह क्वार्टर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप क्वार्टर टू की रिटर्न का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो क्वार्टर टू की रिटर्न जिस भी क्वार्टर में फाइल की गई है वह क्वार्टर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो जैसा कि हम सब जानते हैं क्वार्टर टू रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट है इकतीस अक्टूबर, तो यहाँ पर जो रिटर्न फाइल की गई होगी वह क्वार्टर थ्री में फाइल की गई होगी। तो क्वार्टर टू की रिटर्न का स्टेटस चेक करने के लिए हमें यहाँ पर क्वार्टर थ्री सेलेक्ट करना होगा। फॉर्म टाइप यहाँ पर हम FORM 26Q देखना चाहते हैं और यहाँ पर स्टेटमेंट स्टेटस के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप प्रोसेस्ड विदाउट डिफॉल्ट्स यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो अगर वह क्वार्टर टू की रिटर्न विदाउट डिफॉल्ट्स प्रोसेस हुई होगी तो यहाँ पर शो करेगा। आप प्रोसेस्ड विद डिफॉल्ट्स करते हैं तो ऐसे में अगर विद डिफॉल्ट्स प्रोसेस होती है तो यहाँ पर शो करेगा। यहाँ पर हम सिलेक्ट करते हैं प्रोसेस्ड विदाउट डिफॉल्ट्स और उसके बाद व्यू स्टेटमेंट स्टेटस पर क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर आपको दिखाता है क्वार्टर टू FORM 26Q 19 नवंबर 2018 को फाइल की गई है। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर स्टेटमेंट स्टेटस नहीं दिखा रहा है। यह इसलिए है क्योंकि ऑलरेडी हमने स्टेटमेंट स्टेटस सिलेक्ट किया हुआ है processed without defaults. That means यह रिटर्न विदाउट डिफॉल्ट्स ही प्रोसेस हुई है। अगर हम क्वार्टर थ्री की रिटर्न का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो ऐसे में हमें क्वार्टर फोर यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा और क्वार्टर फोर सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर दो रिटर्न दिखाई जा रही हैं जो क्वार्टर फोर में फाइल की गई है। अगर मैं बात करूं क्वार्टर थ्री रिटर्न की तो यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 18-19 के रिगार्डिंग क्वार्टर थ्री की रिटर्न जो कि एक रेगुलर रिटर्न है वह फाइल की गई है 16 फरवरी 2019 को। जैसा कि हमने स्टेटस सिलेक्ट किया था प्रोसेस्ड विदाउट डिफॉल्ट्स, तो दैट मीन्स यहाँ पर अगर शो हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि क्वार्टर थ्री की रिटर्न विदाउट डिफॉल्ट प्रोसेस हो चुकी है।
के अलावा यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 17-18 के क्वार्टर वन का FORM 26Q भी शो हो रहा है। यहाँ पर स्टेटमेंट टाइप है करेक्शन, दैट मीन्स यह एक रिवाइज रिटर्न फाइल की गई है फाइनेंशियल ईयर 17-18 के क्वार्टर वन के रिगार्डिंग, तो वह भी विदाउट डिफॉल्ट्स प्रोसेस हो चुकी है। तो यहाँ पर क्वार्टर फोर में जितनी भी रिटर्न्स फाइल हुई थी उसका स्टेटस यहाँ पर आपको शो कर रहा है। उसके बाद हम लास्ट टैब में देखते हैं ड्यूरिंग लास्ट थ्री मंथ्स। तो यहाँ पर लास्ट थ्री मंथ्स में जो भी रिटर्न फाइल की गई है वह आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट करेगा। जैसा कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं ग्रीन कलर में प्रोसेस्ड विदाउट डिफॉल्ट्स है और यहाँ पर रेड कलर में प्रोसेस्ड विद डिफॉल्ट्स है। यहाँ पर हमारी एक रिटर्न विद डिफॉल्ट्स प्रोसेस हुई है, दैट मीन्स उसमें कोई ना कोई डिफॉल्ट है जिसको ठीक करना होगा, करेक्ट करना होगा और इसके लिए हमें रिवाइज रिटर्न फाइल करनी होगी। TDS में रिवाइज रिटर्न कैसे फाइल करते हैं यह हम अपनी आने वाली वीडियोस में आपके साथ डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में TDS RETURN का स्टेटस कैसे चेक किया जाता है वह हम डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर लास्ट थ्री मंथ्स में क्वार्टर थ्री की रेगुलर रिटर्न्स फाइल की गई हैं, FORM 24Q, FORM 26Q। उसके अलावा दो correction return that means revise return file की गई है क्वार्टर वन की, जो कि FORM 26Q के लिए फाइल की गई हैं। जनवरी 2019 को एक करेक्शन स्टेटमेंट फाइल की गई है कि प्रोसेस्ड विदाउट डिफॉल्ट्स है, तो दैट मीन्स 7 जनवरी 2019 को क्वार्टर वन FORM 26Q जो फाइल किया गया 17-18 के रिगार्डिंग में कोई भी डिफॉल्ट नहीं है, लेकिन इस क्वार्टर को फिर से रिवाइज किया गया 29 जनवरी 2019 को, और यहाँ पर जब यह फिर से रिवाइज किया गया तो यह रिटर्न विद डिफॉल्ट्स प्रोसेस की गई है। इस डिफॉल्ट्स को जानने के लिए कि यह डिफॉल्ट क्या है और इसको कैसे ख़त्म करना है, उसके लिए हमें अगेन फिर से एक रिवाइज रिटर्न फाइल करनी होगी, जिसको हम अपनी आने वाली वीडियोस में आपके साथ डिस्कस करेंगे। TDS RETURN आप कितनी बार भी रिवाइज कर सकते हैं, इसके लिए कोई लिमिट नहीं है कि आप पर्टिकुलर क्वार्टर के लिए एक बार या दो बार रिटर्न रिवाइज कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप जितनी बार चाहो उतनी बार TDS RETURN को रिवाइज कर सकते हैं। इन क्वार्टर थ्री के लिए हमारा FORM 26Q और 24Q विदाउट डिफॉल्ट्स प्रोसेस हो चुका है, तो यहाँ पर हमें इन क्वार्टर्स के लिए कुछ भी नहीं करना है। आई होप अब आप अच्छे से अपनी TDS RETURN का स्टेटस चेक कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। all about TDS Series में आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए हमारे YouTube channel all about taxes को।